पाठ का शीर्षक है मिर्च का मज़ा बच्चों सबसे पहले सुनो ये कविता पाठ एक काबली वाले की कहते हैं लोग कहानी लाल मिर्च को देख गया भर उसके मुह में पानी सोचा क्या अच्छे दानी हैं खाने से बल होगा यह जरूर इस मौसम का कोई मीठा फल होगा एक चवन्नी फेंक और जोली अपनी फैला कर कुझड इनसे बोला बेचारा ज्योत्यों कुछ समझा कर लाल लाल पतली चीमी हो चीज अगर खाने की तो हमको दो तोल चीमिया फकत चार आने की हाँ यह तो सब खाते हैं कुझड बेचारी बोली और सेर भर लाल मिर्च से भरदी उसकी जोली मगन हुआ काबुली फली का सौदा सस्ता पाके लगा चबाने मिर्च बैठकर नदी किनारे जाके मगर मिर्च ने तुरंत जीब पर अपना जोर दिखाया मुहसारा जल उठा और आँखों में जल भर आया पर काबुल का मर्द लाल चीमी से क्यों मुख मोडे खर्च हुआ जिस पर उसको क्यों बिना सधाय छोडे आख पोँचते दाद पीसते रोते और रिसियाते वह खाता ही रहा मिर्च की चीमी को सिसियाते इतने में आ गया उधर से कोई एक सिपाही बोला बेवकूफ क्या खा कर यों कर रहा तबाही कहा काबुली ने मैं हूँ आदमी न ऐसा वैसा जा तू अपनी राह सिपाही मैं खाता हूँ पैसा बच्चो आब ये कविता पाठ प्रस्तुत है एक बच्चे की आवाज में जिसके साथ कुछ बच्चे इस पाठ को दोहराते हैं आप भी उन बच्चों के साथ इस पाठ को दोहरा सकते हैं तो सुनो ये कविता पाठ एक काबुली वाले की कहते हैं लोग कहानी लाल मिर्च को देख गया भर उसके मुह में पानी सोचा क्या अच्छे दाने हैं खाने से बल होगा ये है जरूर इस मौसम का कोई मीठा फल होगा एक चवणी फैंक और जोली अपनी फैला कर पुझडिन से बोला बेचारा जोतियो कुछ समझा कर लाल लाल पतली छीमी हो चीज अगर खाने की तो हमको दो तोल छीमिया फकत चार आने की हाँ ये तो सब खाते हैं कुझडिन बेचारी बोली और सेर भरलाल मिर्च से भरदी उसकी जोली मगन हुआ काबुली फली का सोदा सस्ता पाके लगा चबाने मिर्च बैठ कर नदी किनारे जाके मगर मिर्च ने तुरंत जीब पर अपना जोर दिखाया मुह सारा जल उठा और आखों में जल भर आया पर काबुल का मर्द लाल चीमी से क्यों मुखमोडे खर्च हुआ जिस पर उसको क्यों बिना सदाए छोडे आँख पोँचते दाथ पीसते रोते और रिसियाते वह खाता ही रहा मिर्च की छीमी को सिसियाते इतने में आ गया उधर से कोई एक सिपाही बोला बेकू क्या खाकर यू कर रहा तबाही कहा काबुलीने मैं हूँ आदमी न ऐसा वैसा जा तू अपनी राह सिपाही मैं खाता हूँ पैसा और अब अन्त में सुनो ये कविता संगीत के साथ एक काबुली वाले की कहते हैं लोग कहानी लाल मिर्च को देख गया फर उसके मुह में पानी उसके मुह में पानी उसके मुह में पानी सोचा क्या अच्छे दाने हैं खाने से बल होगा यह जरूर इस मौसम का कोई मीठा फल होगा एक चवननी फीक और जोली अपनी फैलाकर कुंजडिन से बोला बेचारा जियोत्यों कुछ समझाकर लाल लाल पटली छीमी हो चीज अगर खाने की तो हमको दो तोल छीमिया फकत चार आने की हां यह तो सब खाते हैं कुंजडिन बेचारी बोली और सेर भर लाल मिर्च से भर दी उसकी छोली मगन हुआ काबुली फली का सोधा सस्ता पाके लगा चवाने मिर्च बैटकर नदी किनारे जाके मगर बीच ने तुरत जीब पर अपना जोर दिखाया मोसा राजल उठा और आपों में जल भर आया पर काबुल का मर्द लाल छीमी से क्यों मुख मोडे खर्च हुआ जिस पर उसको क्यों विला सधाय छोडे आंख कोचते दान्त पीसते रोते और रिसियाते वह खाता ही रहा मिर्च की छीमे को सिसियाते इतने में आ गया उधर से कोई एक सिपाही बोला बेवतूफ क्या खाकर यो कर रहा दबाही कहा पाबुली ने मैं हूँ आदमी ना ऐसा वैसा जादू अपनी राज पाही मैं गाता हूँ पैसा मैं गाता हूँ पैसा मैं गाता हूँ पैसा मिर्च का मजा अभियाव सुन्रहे थिये कारिक्रम प्रक्नीकी निर्देशन सती इश्टलाडे धन्यंकन दीपक पाण्डे नर्माण सहयोग दावुदेयाल चत्रुवेदी तथा नर्माण एवंप्रस्चुती वंधना अरिमर्दन झाल कर पाम झाल